Hello friends, welcome to my channel C2E competition to education. आज का contest अलर्ट है art competition for world environment day. ये contest क्या है और इसके सारे डिटेल्स आज हम इस वीडियो पे डिस्कस करेंगे। पर सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। हम कंपटीशन और एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोस बनाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। Art competition for world environment day ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा है department of environment, forest and climate change, government of Bihar के साइड से। यह एक ऑनलाइन art competition है जो कि सेलिब्रेट करने के लिए है world environment day 2020। इसमें चार कैटेगरीज है, painting, sketching, digital art and photography. इस चारों में से आप किसी में भी या चारों में पार्टिसिपेट ले सकते हैं। इसका जो मेन थीम है वो biodiversity है, इंक्रीज करना अवेयरनेस ताकि लोग जो है सो अपने इन्वायरमेंट, अपने biodiversity के लिए अवेयर हो सके। क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है तो इसलिए यह contest जो है सो ऑनलाइन किया जा रहा है। ऐसे हर साल ये ऑफलाइन मेथड से होता था। पार्टिसिपेंट जो है सो अपना आर्ट वर्क जो है चार categories painting, sketching, digital art and photography में सबमिट कर सकते हैं। और ईच कैटेगरी के अंदर 3 थीम्स है, यानी कि मेन आपको 3 थीम मिलेंगे, इसमें से कोई भी थीम आप चूज कर सकते हैं। फर्स्ट थीम है wildlife, fauna, animal, birds, reptiles, amphibians etcetera. Second theme है wilderness landscape of Bihar and third theme है places of eco tourist importance of Bihar. तो इन तीनों थीम में से आप कुछ भी चूज कर सकते हैं। थीम जो है वो within the state of Bihar होनी चाहिए, यानी आपको bihar को लेकर के उसको लेकर के ही अपने थीम को सोचना है और अपने आर्ट वर्क को करना है। भले ही आप कहीं से भी हो, लेकिन आपको थीम में bihar को कंसिडर करके रखना है। इसके टर्म्स एंड कंडीशंस अब हम देख लेते हैं। तो ये ओपन है एवरी इंडियन सिटीजन्स के लिए। आप इसमें एज इंडिविजुअल और या फिर टीम में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। एक इंडिविजुअल या टीम जो है वो चारों कैटेगरी में पार्टिसिपेट कर सकती है, लेकिन हर एक कैटेगरी में आपकी एक ही एंट्री एक्सेप्ट की जाएगी। तो आप हर कैटेगरी में एक एक दे सकते हैं या फिर आपके चारों में से जो भी आपको अच्छा लगे उसमें से भी किसी एक में पार्ट ले सकते हैं। अब हम देख लेते हैं कि आप इसमें अप्लाई कैसे कर सकते हैं, how to apply. तो इसके लिए आपको एक फाइल में, एक इंक्लोजर में ये 3 चीज़ें जो है वो सबमिट करनी होगी। सबसे पहले आपका जो आर्ट वर्क होगा उसका एक फोटोग्राफ होना चाहिए जो कि हाई रेजोल्यूशन में होना चाहिए। JPEG या PNG दोनों में से कोई भी फॉर्मेट आप चूज कर सकते हैं और 20 MB से लेस होना चाहिए इसका साइज। इसके साथ आपको डिटेल्स देने होंगे अपने आर्ट वर्क की, लाइक एक टाइटल देना होगा, एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देना होगा अपने वर्क की, अपने आर्ट के नीचे आपको बताना होगा उसमें अपने आर्ट के बारे में, और एक रिज्यूम देना होगा, यानी जिसमें आपका डिटेल्स होंगे, यानी आर्टिस्ट का नाम, आपका जो नाम होगा, डेट ऑफ बर्थ और ईमेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर, ये चीज़ आपको उसमें प्रोवाइड करनी होगी। फिर आप उसको सबमिट कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं प्राइजेस। तो यहाँ पे जो है वो हर कैटेगरी के लिए प्राइजेस है। जो टॉप 3 सेलेक्टेड विनर्स होंगे हर कैटेगरी के, उन्हें ऑनलाइन सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा। इसके साथ ही कैश प्राइजेस भी होंगे। photography competition की बात करें तो उसमें जो फर्स्ट प्राइज है वह 25,000, सेकंड प्राइज 15,000, थर्ड प्राइज 10,000। इसके साथ ही 5 कॉन्सोलेशन प्राइजेस है 5 सिलेक्टेड पार्टिसिपेंट्स के लिए 5,000 के। Painting, sketching, digital art competition की जो 3 कैटेगरी है इसमें भी कैश प्राइजेस है। First prize 15,000, second prize 10,000, third prize 5,000 और इसके साथ ही 5 पार्टिसिपेंट के लिए यहाँ पर भी कॉन्सोलेशन प्राइज है 3,000 ईच के लिए। तो अब हम देख लेते हैं कि आप इसे सबमिट कैसे कर सकते हैं। एक और बार, जो लास्ट डेट है वो 2 जून 2020 तक है, यानी तो आप इसमें सबमिट कैसे कर सकते हैं, तो इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप आ सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद आपको लॉग इन टू पार्टिसिपेट का यहाँ पे आपको दिखाई देगा ऑप्शन, यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो आपको लॉग इन का ऑप्शन आएगा। आपको माई गवर्नमेंट की आईडी लॉग इन करनी होगी। एक और बार माई गवर्नमेंट की जो आप आईडी होगी वो आपकी अपडेटेड होनी चाहिए। नेम, एड्रेस, वॉटेवर चीज़ें उसमें डिटेल्स है वो सब अपडेटेड रखिएगा अपने फ़ोटो के साथ, क्योंकि जो अपडेटेड नहीं होते हैं या जो इनकरेक्ट होते हैं उसके प्रॉब्लम हो सकती है, इसीलिए आप उसको अपडेट रखिएगा। तो लॉगिन करना होगा। अगर आपने माई गवर्नमेंट आईडी नहीं बनाया तो उसका भी प्रोसेस मैंने बताया हुआ है, वो मैं आपके साथ शेयर कर दे रही हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप देख सकते हैं वहाँ से जा कर के। और फिर इसमें आईडी लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ सबमिट टास्क का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे जा कर के अपनी फाइल को अपलोड कर दीजिएगा, आपका जो टास्क है वो सबमिट कर लिया जाएगा। तो इस तरह से आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर अब भी कोई क्वेरी हो आपको तो आप जो है सो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और एक बार आप वेबसाइट पे विजिट करके सारे टर्म्स एंड कंडीशन को पढ़ सकते हैं खुद से भी और इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। So that's it for this. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल पर ऐसे ही सपोर्ट करते रहे फेसबुक और यूट्यूब पे। Thank you and take care.